अंठानवे दशमलव छह डिग्री फॉरेनहाइट को डिग्री सेंटीग्रेड में बदलिए। तो हमें फॉरेनहाइट को सेंटीग्रेड में बदलना है और इसका सूत्र होता है सी बटे पाँच that equal to F minus thirty two upon nine. C का मान हमें ज्ञात करना है बटे पाँच बराबर एफ, यह हमें दिया अंठानवे दशमलव छः माइनस बत्तीस बटे नौ। तो अंठानवे दशमलव छः बत्तीस घटाना है तो पॉइंट सिक्स, आठ में से दो गए छः और नौ में से तीन गए छः बटे नौ, नौ सत्ते तिरसठ, तीन बचा और नौ चौके छत्तीस। तो सी बटे पाँच बराबर हो गया सात दशमलव चार, या सी बराबर हो जाएगा सात दशमलव चार गुणे पाँच, पाँच चौक बीस की जीरो हासिल लगी दो, सात पाँच पैंतीस, छत्तीस सैंतीस। तो ये हमारा हो गया अंठानवे दशमलव छः डिग्री फॉरेनहाइट बराबर सैंतीस डिग्री सेल्सियस। अगला सवाल है, दशमलव दो किलोग्राम द्रव के ताप को 20 डिग्री सेल्सियस से 70 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ाने के लिए 700 कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता पड़ती है। द्रव की विशिष्ट ऊष्मा ज्ञात कीजिए कैलोरी में और जूल में। तो यहाँ पर दशमलव दो किलोग्राम यानी द्रव्यमान को एम से लिखते हैं और इसका मान हो जाए जीरो पॉइंट टू किलोग्राम या केजी। 20 डिग्री सेल्सियस से 70 डिग्री सेल्सियस जो तापमान में परिवर्तन हो रहा है, 20 से 70 हो रहा है, तापमान में परिवर्तन डेल्टा टी बराबर हो जाएगा अधिक तापमान में से कम तापमान घटाने 70 माइनस बीस, ये परिवर्तन निकाला है हमारा। तो 70 माइनस बीस यानी 50 डिग्री सेल्सियस। 700 कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता पड़ती है, तो ऊष्मा की आवश्यकता जो है वह क्यू और किसका मान है 700 कैलोरी। द्रव की विशिष्ट ऊष्मा ज्ञात की, विशिष्ट ऊष्मा लिखते हैं एस से, और हमने जो सूत्र पढ़ा है क्यू बराबर होता है M into S into delta T. दी गई या ली गई ऊष्मा की मात्रा क्यू बराबर, हमें एस का मान ज्ञात करना है तो एस बराबर हो जाएगा, ये दोनों इसके नीचे चले आएंगे, Q upon M into delta T, या सीधे हम फार्मूला लगा सकते हैं S equal to Q upon M into delta T. अब हम मान रखते हैं तो एस बराबर हो जाएगा क्यू, क्यू का मान हमारा कितना है 700 कैलोरी बटे एम, एम का मान 0.2 और तापमान में परिवर्तन वृद्धि कितनी है 50 डिग्री, तो यहां पर हो जाएगा हमारा फिर पचास में दशमलव दो गुणा करेंगे तो सात सौ पचास दूनी सौ, एक अंक पर दशमलव लग जाएगा तो हो जाएगा दस, और सात सौ में दस का भाग करेंगे आएगा सत्तर। और विशिष्ट ऊष्मा का मात्रा क्या होता है? कैलोरी बटे किलोग्राम डिग्री सेल्सियस, है ना, क्योंकि यहाँ पे एस क्यू, क्यू का मतलब कैलोरी, एम किलोग्राम और डेल्टा सेल्सियस तापमान। तो सत्तर कैलोरी प्रति किलोग्राम प्रति डिग्री सेल्सियस, ये हमारा किसमें आ गया? कैलोरी में आ गया। अब जूल में ज्ञात करना है तो हम लोग जानते हैं कि एक कैलोरी बराबर 4.18 जूल होता है। तो ये मान हो जाएगा सत्तर गुणे चार दशमलव एक आठ। तो गुणा करेंगे तो जीरो, सात आठ छप्पन की छह हासिल लगी पांच, सात एक सात पांच बारह की दो हासिल लगी एक, सात चौक अट्ठाईस और एक उनतीस, दो अंक बाद दशमलव, तो दो सौ बानवे दशमलव छह जीरो। कैलोरी किसमें बदल गया? जूल प्रति किलोग्राम प्रति डिग्री सेल्सियस। आंसर। दशमलव दो किलोग्राम द्रव को 135 डिग्री सेल्सियस से 25 डिग्री सेल्सियस तक ठंडा करने पर द्रव से निकली ऊष्मीय ऊर्जा ज्ञात कीजिए, जबकि द्रव की विशिष्ट ऊष्मा 750 जूल प्रति किलोग्राम प्रति डिग्री सेल्सियस है। तो यहाँ पर द्रव्यमान m का मान हो गया जीरो दशमलव दो किलोग्राम। 135 डिग्री सेल्सियस से 25 डिग्री सेल्सियस तापमान में परिवर्तन डेल्टा टी यहां पर हो जाएगा, पहले 135 था बाद में 25 हो गया, तापमान परिवर्तन 25 डिग्री सेल्सियस माइनस 135 डिग्री सेल्सियस और घटाने पर आएगा हमारा माइनस का 110 डिग्री सेल्सियस। विशिष्ट ऊष्मा एस का मान दिया हमें 750 जूल प्रति किलोग्राम प्रति डिग्री सेल्सियस। हमें ऊष्मीय ऊर्जा यानी क्यू का मान ज्ञात करना है, तो क्यू बराबर होता है m गुणा एस गुणा डेल्टा टी। एम द्रव्यमान 0.2, विशिष्ट ऊष्मा 750 और तापमान में परिवर्तन माइनस का 110, दशमलव दो गुणे सात सौ पचास, सात सौ पचास दूनी पंद्रह सौ, एक अंक बाद दशमलव है, ये लगा दिया, गुणा माइनस का एक सौ दस, एक दो तीन जीरो, ग्यारह पच्चीस पचपन की पांच, हासिल लगी पांच, ग्यारह कम ग्यारह पांच सोलह, एक अंक बाद दशमलव लग गया, ये हो जाएगा माइनस का, तो हो जाएगा इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, तो माइनस का सोलह हजार पांच सौ जूल। ये ऋणात्मक माना है, इसका मतलब है कि ऊष्मा द्रव से निकलेगी, और यदि प्लस मान आता तो ऊष्मा की आवश्यकता होती है। जब किसी पदार्थ को ऊष्मा दी जाती है तो ऊष्मा का मान धनात्मक आता है, और जब पदार्थ से ऊष्मा निकलती है तो ऋणात्मक। तो यहां पर माइनस चिन्ह ये प्रदर्शित कर रहा है कि ठंडा करने पर द्रव से ऊष्मा क्या होगी, निकलेगी। द्रव के गैस में बदलने की क्रिया को कहते हैं गलनांक, हिमांक, वाष्पीकरण, संघनन। तो जब द्रव गैस में बदलता है तो इस प्रक्रिया को हम वाष्पीकरण कहते हैं। द्रवों में ऊष्मा संचरण होता है चालन द्वारा, संवहन द्वारा, विकिरण द्वारा, इनमें से कोई नहीं। तो ठोसों में चालन द्वारा होता है और द्रवों में संवहन के द्वारा ऊष्मा का संचरण होता है। जल का क्वथनांक, जल का क्वथनांक निश्चित रूप से 100 डिग्री सेल्सियस होता है। ऊष्मीय ऊर्जा का मात्रक है, ऊष्मीय ऊर्जा का मात्रक जूल होता है। ऊष्मा का कुचालक है लोहा, एल्यूमिनियम, स्टील, कांच, तो इसका उत्तर हो जाएगा कांच। फिर सही के सामने सही और गलत के सामने गलत का चिन्ह लगाना। किसी वस्तु को गर्म करने पर उसका ताप घटता है, ये गलत है। वस्तु गर्म किया उसका ताप क्या हो जाएगा, बढ़ेगा। ठोस वस्तुओं में ऊष्मा का संचरण चालन द्वारा होता है, बिल्कुल सही है। वस्तु द्वारा ली गई ऊष्मा वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर करती है, बिल्कुल सही है ये। अवस्था परिवर्तन के समय वस्तु का ताप स्थिर रहता है, बिल्कुल सही, स्थिर ताप पर ही अवस्था परिवर्तन होती है। पारा ऊष्मा का कुचालक है, ये हमारा कैसा है, गलत है। पारा धातु है, ऊष्मा का क्या होती है, सुचालक होती है। ताप का एसआई मात्रक है, ताप का एसआई मात्रक होता है केल्विन। गलते हुए बर्फ का ताप जीरो डिग्री सेल्सियस है। किसी ठोस के द्रव में बदलने की क्रिया जो होती है वो हमारा गलन कहलाती है, या इसको बोलते हैं द्रवीकरण बोल सकते हैं। और चूंकि ये क्रिया निश्चित ताप पर होती है, अब इसको बोलते हैं गलनांक। विकिरण विधि द्वारा ऊष्मा स्थानांतरण में माध्यम की आवश्यकता होती है। बर्तन का हत्था बनाने में कुचालक धातु का प्रयोग किया जाता है।
किसी वस्तु का ताप तापमापी के द्वारा मापा जाता है। किससे नापते हैं? किसी वस्तु का जो ताप मापा जाता है वो तापमापी के द्वारा मापते हैं। ठोसों में ऊष्मा स्थानांतरण किसके द्वारा होता है? चालन प्रक्रिया के द्वारा होता है। यहाँ पर स्टील ऊष्मा का सुचालक है। ठोस को गर्म करने पर उसके आयतन में प्रसार होता है। विशिष्ट ऊष्मा पदार्थ का गुण है। जैसे यहाँ पर है, समान पदार्थ के दो टुकड़ों का द्रव्यमान दो किलोग्राम तथा चार किलोग्राम है। समान ऊष्मा देने पर किसका ताप अधिक बढ़ेगा? तो सूत्र होता हमारा Q बराबर M S into delta T. तो तापमान निकालना है तो डेल्टा टी बराबर हो जाएगा हमारा Q upon M into S. अब समान पदार्थ है, यानी दोनों की विशिष्ट ऊष्मा कैसी होगी? समान होगी, एस का मान समान हो गया। अब एक दो किलोग्राम का, एक चार किलोग्राम का है और समान ऊष्मा दी जा रही, Q समान है, S समान है। यदि M का मान ज्यादा होगा तो डेल्टा टी का मान कम हो जाएगा और M का मान कम होगा तो डेल्टा टी का मान ज्यादा होगा। तो यहाँ पर दो किलोग्राम द्रव्यमान कम है, अतः इसके तापमान में ज्यादा वृद्धि होगी। चार किलोग्राम का तापमान क्या होगा? कम बढ़ेगा। पहला प्रश्न, ऊष्मा क्या है? ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जिसका प्रवाह अधिक ताप की वस्तु से कम ताप की वस्तु की ओर होता है। अगला प्रश्न, ऊष्मा की मात्रा किन किन कारकों पर निर्भर करती है? उत्तर, ऊष्मा की मात्रा वस्तु के द्रव्यमान, तापांतर तथा विशिष्ट ऊष्मा पर निर्भर करती है। अगला प्रश्न, किसी पदार्थ को निश्चित ताप तक गर्म करने के लिए आवश्यक ऊष्मा की गणना के लिए सूत्र लिखिए। तो सूत्र होता है Q बराबर M गुणा S गुणा डेल्टा T। ऊष्मा की मात्रा बराबर पदार्थ का द्रव्यमान गुणे पदार्थ की विशिष्ट ऊष्मा गुणे पदार्थ की ताप वृद्धि। अगला प्रश्न, ऊष्मा के मात्रक लिखिए। उत्तर, जूल तथा कैलोरी। अगला प्रश्न, ऊष्मा के मात्रक जूल तथा कैलोरी में संबंध लिखिए। तो उत्तर है एक कैलोरी बराबर चार दशमलव एक आठ जूल। अगला प्रश्न, एक कैलोरी किसे कहते हैं? उत्तर, एक ग्राम शुद्ध जल का ताप चौदह दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस से पंद्रह दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस तक, अर्थात एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को एक कैलोरी कहते हैं। अगला प्रश्न, तापमापी या थर्मामीटर क्या है? उत्तर, वस्तु कितनी गर्म है या ठंडी, इसका सही ज्ञान करने के लिए एक विशेष प्रकार का यंत्र उपयोग करते हैं जिसे तापमापी या थर्मामीटर कहते हैं।
अगला प्रश्न, शरीर का ताप मापने के लिए किस थर्मामीटर का प्रयोग किया जाता है? उत्तर, डॉक्टरी थर्मामीटर या डॉक्टरी तापमापी। अगला प्रश्न, ताप के मात्रक लिखिए। उत्तर, केल्विन, सेल्सियस तथा फ़ारेनहाइट। अगला प्रश्न, सेल्सियस ताप तथा फ़ारेनहाइट ताप में संबंध लिखिए। तो उत्तर C upon hundred that is equal to F minus thirty two upon one hundred eighty या सी बटे पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटे नौ। अगला प्रश्न, स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप कितना होता है? उत्तर, स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप सैंतीस डिग्री सेल्सियस या अंठानवे दशमलव छः डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। अगला प्रश्न, डॉक्टरी थर्मामीटर का प्रयोग करते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए? उत्तर, पहला, थर्मामीटर को पढ़ते समय पारे का तल दृष्टि रेखा की सीध में होना चाहिए। दूसरा, थर्मामीटर किसी कठोर वस्तु से टकराना नहीं चाहिए। तीसरा, थर्मामीटर का उपयोग करते समय बल्ब को हाथ से नहीं पकड़ना चाहिए। चौथा, डॉक्टरी थर्मामीटर का उपयोग मनुष्य के शरीर के ताप मापन के अलावा कहीं और नहीं करना चाहिए। अगला प्रश्न, किसी पदार्थ की विशिष्ट ऊष्मा से क्या तात्पर्य है? उत्तर, किसी पदार्थ की विशिष्ट ऊष्मा ऊष्मा की वह मात्रा है जो उस पदार्थ के एकांक द्रव्यमान के ताप में एक डिग्री सेल्सियस तक परिवर्तन के लिए आवश्यक होती है। S बराबर Q upon M into delta T. अगला प्रश्न, विशिष्ट ऊष्मा का मात्रक क्या होता है? उत्तर, विशिष्ट ऊष्मा का मात्रक कैलोरी प्रति किलोग्राम प्रति डिग्री सेल्सियस होता है। अगला प्रश्न, ऊष्मा का संचरण किसे कहते हैं? उत्तर, ऊष्मा का स्थानांतरण की क्रिया को ऊष्मा का संचरण कहते हैं। अगला प्रश्न, ऊष्मा का संचरण किस कारण से होता है? उत्तर, तापांतर के कारण। अगला प्रश्न, ऊष्मा के संचरण की कितनी विधियां होती हैं? उत्तर, ऊष्मा के संचरण की तीन विधियां होती हैं। पहली चालन, दूसरी संवहन, तीसरी विकिरण। अगला प्रश्न, ठोस पदार्थों में ऊष्मा का संचरण किस विधि से होता है? उत्तर, चालन विधि से। अगला प्रश्न, ऊष्मा संचरण की किस विधि में माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है? उत्तर, विकिरण विधि में। अगला प्रश्न, दैनिक जीवन में विकिरण का उपयोग लिखिए। उत्तर, दैनिक जीवन में आग अथवा विद्युत हीटर के सामने बैठने पर गर्म महसूस होता है। आग अथवा विद्युत हीटर की ऊष्मीय ऊर्जा विकिरण द्वारा बिना बीच के स्थान को गर्म किए सीधे हमारे पास तक पहुंचती है।
अगला प्रश्न, यदि आधा लीटर जल तथा आधा लीटर सरसों के तेल को समान मात्रा में ऊष्मा दी जाए तो इनमें से किसके ताप में अधिक वृद्धि होगी? उत्तर, यदि आधा लीटर जल तथा आधा लीटर सरसों के तेल को समान मात्रा में ऊष्मा दें तो सरसों के तेल के ताप में अधिक वृद्धि होगी, क्योंकि सरसों के तेल की विशिष्ट ऊष्मा जल की विशिष्ट ऊष्मा से कम होती है। अगला प्रश्न, समान द्रव्यमान के दो अलग अलग पदार्थों ए तथा बी को समान ताप तक गर्म करने में किसको अधिक ऊष्मा की आवश्यकता होगी, जबकि ए की विशिष्ट ऊष्मा बी से अधिक है? उत्तर, पदार्थ ए की विशिष्ट ऊष्मा अधिक होने के कारण इसको अधिक ऊष्मा की आवश्यकता पड़ेगी। सूत्र डेल्टा टी बराबर Q upon M into S के अनुसार। अगला प्रश्न, द्रवों तथा गैसों में ऊष्मा का संचरण मुख्यतः किस विधि से होता है? उत्तर, संवहन विधि से। अगला प्रश्न, सुचालक पदार्थ किसे कहते हैं? उत्तर, जिन पदार्थों में ऊष्मा का संचरण सुगमता पूर्वक होता है उन्हें ऊष्मा का सुचालक कहते हैं। उदाहरण, लोहा, एल्यूमिनियम, तांबा, चांदी, पारा आदि। अगला प्रश्न, कुचालक पदार्थ किसे कहते हैं? उत्तर, जिन पदार्थों में ऊष्मा का संचरण सुगमता से नहीं होता उन्हें ऊष्मा का कुचालक कहते हैं, जैसे लकड़ी, कांच, कागज, ऊन, वायु आदि। अगला प्रश्न, क्या कारण है कि धातु की केतली के हत्थे पर बेंत का आवरण चढ़ाया जाता है? उत्तर, धातु की केतली के हत्थे पर बेंत का आवरण इसलिए चढ़ाया जाता है क्योंकि बेंत ऊष्मा की कुचालक है। इससे हमारी अंगुलियों पर ऊष्मा का चालन नहीं हो पाता है, जिससे हमारी अंगुलियां जलने से बच जाती हैं। अगला प्रश्न, बर्फ को पिघलने से बचाने के लिए क्या करना चाहिए? उत्तर, बर्फ को पिघलने से बचाने के लिए इसके चारों ओर कुचालक पदार्थ जैसे लकड़ी का बुरादा अथवा ऊनी कपड़ा लपेट देते हैं। इससे ऊष्मा का संचरण नहीं हो पाता है। अगला प्रश्न, पदार्थ की अवस्था परिवर्तन के समय कौन सी भौतिक राशि नियत रहती है? उत्तर, ताप। अगला प्रश्न, ऊर्ध्वपातन किसे कहते हैं? उत्तर, कुछ पदार्थ गर्म करने पर ठोस अवस्था से सीधे गैसीय अवस्था में बदल जाते हैं। ऐसे पदार्थ ऊर्ध्वपातन पदार्थ कहलाते हैं तथा इस प्रक्रिया को ऊर्ध्वपातन कहते हैं, जैसे कपूर, नौशादर आदि। अगला प्रश्न, गलनांक किसे कहते हैं? वह निश्चित ताप जिस पर कोई ठोस गर्म करने पर द्रव में बदलता है उस पदार्थ का गलनांक कहलाता है।
बर्फ का गलनांक जीरो डिग्री सेल्सियस होता है। अगला प्रश्न, क्वथनांक किसे कहते हैं? उत्तर, वह निश्चित ताप जिस पर कोई द्रव उबलता है और गैसीय अवस्था में बदलता है, वह दिए गए द्रव का क्वथनांक कहलाता है। पानी का क्वथनांक 100 डिग्री सेल्सियस होता है। अगला प्रश्न, वाष्पन किसे कहते हैं? उत्तर, किसी द्रव के वाष्प में बदलने की क्रिया को वाष्पन कहते हैं। वाष्पन की प्रक्रिया हर ताप पर होती है। अगला प्रश्न, ऊष्मीय प्रसार किसे कहते हैं? उत्तर, जब पदार्थों को गर्म किया जाता है तो पदार्थ ऊष्मा पाकर फैलते हैं। पदार्थों के इस गुण को ऊष्मीय प्रसार कहते हैं। अगला प्रश्न, पदार्थों में प्रसार कितने प्रकार का होता है? उत्तर, पदार्थों में प्रसार तीन प्रकार का होता है। पहला, ठोसों में प्रसार, दूसरा, द्रवों में प्रसार, तीसरा, गैसों में प्रसार। अगला प्रश्न, रेल की दो पटरियों को जोड़ते समय उनके बीच थोड़ी जगह छोड़ देते हैं, क्यों? उत्तर, रेल की दो पटरियों को जोड़ते समय उनके बीच थोड़ी जगह छोड़ देते हैं क्योंकि गर्मियों में लोहे में ऊष्मीय प्रसार होता है। यदि रेल की पटरियों के बीच जगह नहीं छोड़ें तो लोहे के फैलने पर रेल की पटरियां टेढ़ी हो जाएंगी और इससे दुर्घटना हो सकती है। अगला प्रश्न, द्रवण से आप क्या समझते हैं? उत्तर, जल वाष्प का ठंडा होकर द्रव में बदल जाने की क्रिया द्रवण कहलाती है।